मेश राशी किसी से पार्टनर्शिप ना करें घर में बदलाव हो सकता है सिर्दर्द की समस्या बढ़ेगी शुबरंग हैलाल आज पीली मिठाई दान करें ब्रशब राशी अपने पड़ोसी से बात ना बिगाने नौकरी के योग मजबूत होंगे सुबह के समय योग करें शुबरंग है गुलाबी आज शनी मंदिर में उपासना अवश्य करें मिठुन राशी अपनी सोच को सही दिशा में रखें व्यापार के नए अवसर मिलेंगे कारेच्छेतर में बदलाव ना करें शुबरंग है नारंगी आज पीपल की जड़ में मिठाई जरूर रखें आए मित्रों बात करते हैं पहले उस महोपाई की जो धन की समस्या को खत्म कर सकता है अपनी कुलदेवी के नाम से चावल और गुड की खीर बना कर पीपल की जड़ में रख दीजिए और अपने घर की उत्तर दिशा में जल भर कर जरूर रखें आए जानते हैं करक सिंग कन्या राशी का देनिक राशी पल करक राशी प्रोपर्टी से धनलाब होगा रिष्टों में धोका ना करें पुरानी बिमारी खत्म होगी शुबरंग हेलाल आज शमी पत्र शेविलिंग पर जरूर चड़ाएं सिंग राशी की बात करते हैं सेहत का ध्यान रखना होगा तामसिख भोजन से दूर रहें व्यापार में सफलता मिलेगी शुबरंग हे आपके लिए गेर हुआ आज भगवान शिव को शहद का भोग जरूर लगाएं कन्यराशी मित्रों और पडोसियों का साथ मिलेगा अपने प्रयास जारी रखिए छात्रों के लिए देन अच्छा है शुबरंगे सुनेरी आज भगवान गणेश को फल ज़रूर अपित करें आए दोस्तों बात करते हैं उस महाउपाई की जो आजिविका की समस्या को खत्म कर सकता है अपने किसी भी कारे के सिद्धी के लिए शनी के 108 नामों का जाब करें और पीपल की सेवा जरूर करें आए जानते हैं तुलावरिश्चिक धनुराशी का देनिक राशी पले अपनी सेहत का ध्यान रखें मित्रों की मदद करें शुबरंग है आपके लिए आसमानी आज देवी लक्षमी को इत्र जरूर चड़ाईए व्रिश्चिक राशी मानसिक तनाव बढ़ सकता है मित्रों से अलगाव बिलकुल ना करें रुकावव धन आपको मिलेगा शुबरंग है आपके लिए पीला आज भगवान गणेश को गुड़ का भोग जरूर लगाई दनुराशी पोराने संबंदों से फाइदा होगा नए अफसर की प्राप्ती होगी शाम तक व्यापार में उधार ना दें शुबरंग है गेरुआ आज बच्चों को मिठाई जरूर खिलाए आईए दोस्तों बात करते हैं तीसरे उस महाँ पाई की जो आपकी सिहत को अच्छा करेगा अच्छानक और बार बार आने वाली हिच्की को रोकने के लिए अधरक का आपको सेवन जरूर करना चाहिए बहुत जल्द आपको लाब होगा आईए जानते हैं मकर कुममीन का देनिक राशी फल मकर राशी पारिवारिक रिष्टों में मधूरता आएगी अपनों से बिगड़ी बात बनेगी रोके काम में सफलता भी आपको मिलेगी शुबरंगे केरुआ आज काले सफेद तिल का दान जरूर करें कुमराशी आज ये विका में बदलाव होगा अपनी वानी पर आप कंट्रोल रखें व्यापार में सेहोगियों का साथ मिलेगा शुबरंगे कत्थाई आज देवी गायतरी को गुड़ेल का फूल जरूर चड़ाए मीन राशी अंतिम राशी केमिकल के छेतर से जुड़े लोगों को आज लाप होगा पिता से कोई लड़ाई जगडा ना करें घर में बदलाव भी ना करें शुबरंगे जामुनी आज देवी लक्षमी को मीठा पान जरूर अड़पित करें आए मित्रो बात करते हैं चोथे और अंतिम उस महावपाई की जो हर दुख परिशानी को खत्म कर सकता है एक पान के पत्ते पर दो लोंग और तेसी का पूर रखकर आप जलाईए भगवती से प्रार्थना करिए और देवी दुरगा के 32 नामों का जाब करिए आप हर दुख परिशानी और संकट से बचे रहेंगे